हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। और दोस्तों आज की वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ biology एनसीईआरटी। देखिए यहाँ पे हम चैप्टर फोर से लेकर चैप्टर सिक्स तक के, यानी चैप्टर फोर, फाइव और सिक्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है, और बार बार रिपीट होते हैं, उन क्वेश्चनों को यहाँ पे हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो देखिए आइए वीडियो, वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, जेनेटिक कोड पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। तो देखिए जो जेनेटिक कोड जिसको कि हम अनुवांशिक कूट कहते हैं, तो अनुवांशिक कूट पेपर में कभी-कभी पूछा, पूछा जाता है, ठीक है। तो अनुवांशिक कूट को वैसे भी आपको बेसिक लेवल से तैयार करना, ठीक है, क्योंकि यह आगे भी, अ, कई सारे एग्जामों में पूछे जाते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन, ठीक है। तो जेनेटिक कोड एक बहुत अच्छा टॉपिक है, इसके ऊपर आपको पूरा विस्तृत अध्ययन करना, ठीक है, और ये पेपर में भी लॉन्ग आंसर में पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, आरएनए के सभी प्रकारों को समझाइए, ठीक है। तो आरएनए के जितने भी प्रकार होते हैं, ठीक है, चाहे वो ट्रांसफर आरएनए हो, चाहे वो राइबोसोमल आरएनए हो, ठीक है, चाहे वो आपका एम आरएनए या मैसेंजर आरएनए हो, तीनों आरएनए के प्रकार जो हैं उसको आपको तैयार करना है, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट आंसर में या शॉर्ट टिप्पणी में पूछा जाता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, संलग्नता को समझाइए तथा इसके प्रकारों को लिखिए, ठीक है। देखिए संलग्नता या जो लिंकेज होती है उसको समझाना है, और संलग्नता के जितने भी प्रकार होते हैं, ठीक है, उन प्रकारों को आपको समझाना है। संलग्नता का कोई ना कोई प्रकार जो है पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। तो संलग्नता से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन पेपर में डेफिनेट आएगा, ठीक है। तो संलग्नता आप अच्छे से तैयार कीजिए। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, हीमोफीलिया वर्णांधता अनुवांशिक रोगों पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे बेसिकली दो अनुवांशिक रोग या, अ, जेनेटिक डिसीज, ठीक है, पहला क्या है एक हीमोफीलिया और दूसरा क्या वर्णांधता। ये क्वेश्चन पेपर में बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। तो हीमोफीलिया और वर्णांधता रोग पर आपको टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। पेपर में ये दोनों क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है, अच्छे से तैयार कीजिए इसको आप। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, मानव में लिंग निर्धारण की विधि को समझाइए, ठीक है। तो मानव में जो सेक्स डिटर्मिनेशन की क्रिया होती है, ठीक है, या लिंग निर्धारण की क्रिया जो है, ये भी कभी-कभी पेपर में पूछी जाती है, ठीक है। और लिंग निर्धारण की जो क्रिया है या प्रोसेस है, इसको हमने पूरा विधिवत कराया, यदि अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अनुवादन या ट्रांसलेशन को समझाइए, ठीक है। तो ट्रांसलेशन या अनुवादन की क्रिया जो है ये भी पेपर में पूछी जा सकती है, ठीक है, तो इसको भी आप अच्छे से तैयार करिएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होती है समझाइए, ठीक है। तो टेस्ट ट्यूब बेबी या परख नली जो शिशु होती है, ठीक है, तो आपको टेस्ट ट्यूब बेबी और परख नली के या परख नली के ऊपर क्या करना है, एक टिप्पणी आपको तैयार करना है अच्छे से, ठीक है। पेपर में ये क्वेश्चन भी आ सकता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, डीएनए व आरएनए के मध्य अंतर लिख लिए, ठीक है, यानी आरएनए और डीएनए के मध्य यहाँ पे डिफरेंस बताना है, ठीक है। तो डाई डाइबो न्यूक्लिक एसिड और यहाँ पे यहाँ पे राइबोज न्यूक्लिक न्यूक्लिक एसिड दोनों के मध्य अंतर कभी ना कभी पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। तो इनको आप अच्छे से तैयार कीजिए और इसको आप लॉन्ग बेस में तैयार कीजिए, ठीक है, क्योंकि ये पेपर में पाँच नंबर के क्वेश्चन में भी आ सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, मेंडल के तीनों नियमों को विस्तार पूर्वक समझाइए, ठीक है। देखिए मेंडल के जो तीनों नियम मेंडल ने दिए थे, ठीक है, चाहे वो आपका डोमिनेंस का नियम हो, ठीक है, चाहे वो आपका प्रभाविता का नियम हो, ठीक है, चाहे वो आपका रिकॉम्बिनेंट हो, चाहे आपका वो पृथक्करण का नियम हो, ठीक है, चाहे वो आपका स्वतंत्र अव्यूहन का नियम हो, ये तीनों में से तीनों नियम पेपर में कोई ना कोई नियम आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो तीनों नियमों को आपको अच्छे से तैयार करना है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, गुणसूत्र की संरचना एवं कार्य लिखिए, ठीक है। तो गुणसूत्र यानी क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर आपको मालूम होनी चाहिए और क्रोमोसोम के जो भी फंक्शन या कार्य होते हैं उसको भी आपको तैयार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एमनियोसेंटेसिस क्या होती है समझाइए, ठीक है। देखिए एमनियोसेंटेसिस की जो पूरी की पूरी प्रोसेस होती है, ठीक है, उसको आपको अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। और एमनियोसेंटेसिस के जो बेसिकली प्रॉफिट है या जो बेसिकली हानि है उसको भी आपको तैयार करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, ट्यूबेक्टोमी या बाइसेक्टोमी को समझाइए, ठीक है। देखिए ट्यूबेक्टोमी तथा बाइसेक्टोमी, ठीक है, तो देखिए जो पुरुष की नसबंदी होती है, ठीक है, बेसिकली जो बाइसेक्टोमी होती है, इसके अलावा जो भी फीमेल में नसबंदी होती है जिसको हम ट्यूबेक्टोमी बोलते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर में दो नंबर के क्वेश्चन में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ट्यूबेक्टोमी और बाइसेक्टोमी के ऊपर शॉर्ट टिप्पणी जो है आपको तैयार करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, डीएनए की द्विगुणित संरचना को समझाइए, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो डीएनए की जो डबल हेलिक्स है, ठीक है, जो वाटसन एवं क्रिक का जो डबल हेलिक्स मॉडल है उसको आपको तैयार करना है। वाटसन और क्रिक का जो डबल हेलिक्स मॉडल है ये पेपर में बार बार पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, मानव में होने वाले यौन संचरित रोगों का वर्णन कीजिए, ठीक है। देखिए मानव में कई सारे यौन संचरित या जिसको हम सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज कहते हैं, ठीक है, तो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज जो भी होते हैं मानव में, चाहे वो आपका एड्स हो, चाहे सिफिलिस हो, गोनेरिया हो, ठीक है, तो ये पेपर में क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है, और बेसिकली एड्स के बारे में अक्सर पूछा जाता है, ठीक है। देखिए इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन को विस्तार पूर्वक समझाइए, ठीक है। देखिए अनुलेखन की क्रिया जो है इसको हमने आपको विस्तार पूर्वक कराया, ठीक है। अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन की क्रिया जो है आपको अच्छे से तैयार करना, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन में ये हमेशा आता है, ठीक है। तो अनुवादन, अनुलेखन या ट्रांसक्रिप्शन की क्रिया को आपको समझाना है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अपूर्ण प्रभाविता तथा सह प्रभाविता को समझाइए, ठीक है। तो जो अपूर्ण प्रभाविता होती है या इनकम्प्लीट डोमिनेंस तथा सह प्रभाविता यानी कोडोमिनेंस जो होती है, ये दोनों क्या है, मेंडल के नियम के अपवाद हैं। या आपसे ऐसा भी पूछ सकता है कि मेंडल के नियम के अपवादों को समझाइए, ठीक है। तो आपको अपूर्ण प्रभाविता यानी इनकम्प्लीट डोमिनेंस तथा साथ ही साथ कोडोमिनेंस आपको तैयार करना है। पेपर में ये दोनों प्रभाविता के नियम के जो भी अपवाद हैं ये पेपर में पूछे जाते हैं कभी-कभी। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, गिफ्ट, ठीक है, गिफ्ट यानी गैमीट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर जो होता है, इसके अलावा जो जिफ्ट है, ठीक है, एमटीपी तथा जो भी हार्मोनल और गर्भ निरोधक औषधियां होती है, इन पर टिप्पणी लिखना है, ठीक है। शॉर्ट टिप्पणी लिखने के लिए आता है, ठीक है, चाहे वो गिफ्ट हो आपका, ठीक है, या जिफ्ट हो। जिफ्ट के अलावा एमटीपी भी कभी-कभी पेपर में पूछा जाता है, और हार्मोनल गर्भ निरोधक जो है इन औषधियों पर भी टिप्पणी आपको तैयार करना है, ठीक है। ये पेपर में पूछे जाते हैं और बार-बार अक्सर रिपीट होते हैं। देखिए इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की क्रिया विधि को समझाइए, ठीक है। तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है बेसिकली, और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की जो भी उपयोगिता होती है और इसकी प्रोसेस, इसको आपको तैयार करना है, ठीक है। लॉन्ग बेस में तैयार करना है क्योंकि लॉन्ग आंसर पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं इससे रिलेटेड। तो यहाँ पे उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए, ठीक है, अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।